गाए भैंसों का भूसा चारा गंद ये खिलाते हैं हम अपने महमानों को और खुद भी खाते हैं आज मैं बात करूँगी वो पांच चीजों की जो हम रोज खा रहे हैं ये सोचके कि वो हेल्दी हैं लेकिन वो हमें बहुत सारी बिमारियां पैदा कर रहे हैं सबसे पहले तो है ये काले रंग का कॉल ड्रिंग ये कई इसी बी कमपनी का देखिए या तो इसमें शुगर बहुत ज़ादा है दूसरे में डायेट कोग होता है जो कहने के लिए डायेट कोग है लेकिन वो पूरे शुगी को खतम कर द nickel को का अपने बляडर के कैंसर के साथ र आपे जैसे क्रिपिया इसको ना देङ, ना पिलाए ना पिएँ. उसके बाद हम पिलाते हैं JUSS, जिसको हम कहते हैं Fruit juice, अगर आप इस Fruit juice में हर खाने के ऊपर nutrition के facts लिखे रहते हैं अगर आप इस nutrition facts को ध्यान से देखें. इसमें इतने सारे और फूरुट के नाम पे सिर्फ थोड़ी सी अमाउंट है तो क्रिपिया इसकी जगा पे आप घर में जा तो कटा हुआ फूरूट दें अपने महमान को या फिर आप शर्बत बना सकती हैं जो घर में और वो आप पिला सकते हैं बट आप शोर रहे हैं कि जिनको आप पिला रह जाएगा तो घुटनों में धर्थ और दूसरी बात है ब्लाड प्रेशर शुगर डायबेटीज इस तेंड डायबेटीज का एपिडेमिक है और हर साल दो क्रोड लोग मर जाते हैं हार्ट अटाक से जिसका कारण डायबेटीज और हाइपर टेंशन है फिर है हमारे ये हमार नूट्रिशन नहीं है ये मैदा है रिफाइन फ्लोर मैदा एक ऐसा जहर है जो PCOD का सबसे बड़ा कारण है मैदे की वजह से लिवर में फैट जमा होता है और लिवर फैटी हो जाएगा और ये चिपक जाता है इंटेस्टाइन के अंदर जाके क्योंकि ये पुलने के बाद इसमें कुछ नहीं है तो रबड है आप रबड खाना चाहेंगे बिल्कुल रबड है ये तो इसको क्रिपे बिल्कुल नूडल्स को टोटली बंद कर दीजिए फिर हर घर में हैपी बर्डे में केक, बर्गर, बिस्किट, कुरकुरे, पैट फूट्स, चिप्स ये सब खिला जाते हैं अब इनकी क्या प्राब्लम है बेक्ट फूट्स में एक तो पहले उसमें मैदा होता है दूसरा उसमें ऑईल होता है जो ऑईल है वो पाम ऑईल यूज हो रहा है जितनी भी चीज़े बन रही है खासकर ये बेकरी ये तले हुए समान में घर में तो हम फिर भी कही कहीं सरसों का तेल और देशीगी यूज करते हैं लेकिन जो पाम ऑईल है उसमें 50% saturated ऑईल है इंडिया सबसे बड़ एक्सपोर्टर है वो बेसीकली साबून बनाने के काम आता है वो तेल और वो हम खा रही है क्रिपे जब भी पैकेट उठाएं तो जरूर देखें के ऑईल कौन सा है उसमें साफ साफ लिखा रहता है कि वो पाम उटिल ऑईल है पाम ऑईल बहुत बड़ा कारण है हमारी लिवर को डामेज करने का ब्लाड प्रेशर का और शुगर का इसके अलावा जो हम खाते हैं वो जो सबसे जरूरी चीज़ जो हमें नहीं खानी है वो है पांचों चीज़ें पैक्ड फूड जितने भी हम खाते हैं जो पांचों चीज़ें हमने बोलनी थी एक, दो, तीन, चार और पांच ये हमने खाना हम अपने सारे रिलिटिव्स या अपने गेस को खिलाते हैं और इसकी वज़े से ब्लड प्रेशर, शूगर, डायबेटीज, पीसी ओडी, घुटने खराब, हिप्स खराब, ये सारे इन फूर्ड की वज़े से शरीर को आप एक गाड़ी समझिए गाड़ी में अगर पेट्रोल की गाड़ी है उसमें हम पेट्रोल की जगा पे पानी डाल देंगे तो वो गाड़ी बैठ जाएगी ऐसे शरीर में हम जो खाना खाते हैं अगर वो खाना ऐसा है जो हमारे खाने की नूट्रिशन को खतम करता है इसमें कोई नूट्रिशन नहीं इस खाने में ना इसमें कोई अच्छा वेडामिन है ना कोई मिनरल है सिरफ नमक, मैदा, शुगर, ओल जो सिरफ हमारे हाट की वे पानी ले सकते हैं, चाच ले सकते हैं, फ्रेश फूट लीजिए, जूसिस की जगह पे कोशिच करिए कि फूट कटा हुआ खाएं ताकि आपके अंदर फाइबर जाए, जितना आपके अंदर फाइबर जाएगा उतनी आपको कैंसर से वो फाइबर आपको बचाएगा, ये छो